पुलिस को सूचना मिली थी कि उस कार्याले में जुए की फंड को संचौलित किया जा रहा है जब पुलिस ने रेड मारी तो लाखो का कैश और पंद्रा लोगों को पकड़ा भी है इस दोरान कॉंग्रिस जुलाद्रक्ष कंबल ओड कर थाने से भागे हैं पुलिस ने बिना देरी किये ततकाल कारवाई की और मोके सी दो लाख 49,410 बरामत किया इसके अलावा बान सिंग कुश्वाहा सही 14 ने लोगों को भी गिरफतार किया गया है बताया तो ये भी जा रहा है कि बान सिंग कुश्वाहा की कुछ लेटर पैट भी मोके से बरामत हुए हैं जो की कॉंग्रिस के भिन जुलाद देक्ष हैं थाना प्रभारी ने बताया कि जब उन्होंने घटना स्थल पर रेट करी तो तीन लोग मोके से फरार हो गए उन्हें पकड़ने के बजाए हमने मोके पर मौझूद लोगों को पकड़ने की प्रात्मिकता दी इस दोरान कई लोग वाश्रूम में जाकर छुप गए जब उन्हें बाहर निकलने को कहा तो वे तैयार ही नहीं थे उसी समय बड़ा इंबैरिसिंग भी फील हो रहा था जब जबरदस्ती दर्वाजा खुलवाया गया तो लोग कपड़े उतार कर उसमें बैठे हुए थे ताकि उन्हें कोई न पकड़े लेकिन पुलिस स्टाफ ने वाश्रूम में घुस कर उन लोगों को जबरदस्ती बाहा निकाल लिये पुलिस ने मौके से 18 मोबाइल और 11 दो पहिया वाहन भी बरामत किया इसके साथी 5 मेंगी 4 पहिया वाहन भी मौके से बरामत हुए है पुलिस का कहना है कि पूश्टाश लगतार की जा रही है इस बात पर ज्यादा फोकस किया जा रहा है कि ये कहा कहा से लोग जुआ खिलने के लिए आते थे वेवस्थाओं को देखकर ऐसा लग रहा है कि प्रदेश ही नहीं बलकि अन्य प्रदेशों से भी लोग यहां जुआ खिलने के लिए आते थे वहीं कॉंग्रिस जिलादेक्ष बांसिंग कुश्वाहा को पुलिस पकर कर ठाने लाई थी इस दोरान उन्हें जब मौका मिला तो वे कंबल ओर कर ठाने से भागने लगे जिलादेक्ष को भागते देखकर पुलिस कर्मी ने भी दोर लगा दी कुश दूर जाने के बाद मांसिंग कुश्वाहा को पकर लिया गया और इसके बाद जेल भी भेज़ दिया गया इस पूरी खबर को लेकर कि आपकी क्या कुश राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तब तक लिए देखते रहें न्यूस बने